हेलो बच्चों, इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सीबीएसई बोर्ड परीक्षा 2023 में पूछा गया प्रश्न, यदि समीकरण x square minus seven x plus ten बराबर जीरो के मूल alpha व beta हों तो वह समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके मूल alpha square plus beta square हों। तो यहाँ हमें समीकरण दिया हुआ है, दिया समीकरण, दिया गया समीकरण पेपर में हमें इसी तरह से सॉल्व करना है। एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स धन दस बराबर जीरो। यहाँ इसकी standard form a x square धन बी एक्स धन सी, जो quadraticequation की फॉर्म होती है द्विघात_समीकरण की, उससे इसे कंपेयर करेंगे। से तुलना करने पर, तो यहाँ पर तुलना करेंगे तो ए बराबर यहाँ मुझे वन दिख रहा है, बी बराबर यहाँ पर माइनस का सात दिख रहा है और सी बराबर दस दिख रहा है। तो मूलों का योग क्या होता है? मूलों का योग alpha और beta इसके मूल दिए हैं तो alpha प्लस beta होता है माइनस बी बटे ए। बी है मेरा सात, माइनस का सात बटे ए है वन, तो ये प्लस का सात हो जाएगा। मूलों का गुणनफल यानी मूलों का गुणा बराबर होता है सी बटे सी मेरे पास दस है, ए वन है, तो ये हो गया दस। अब मुझे वह समीकरण ज्ञात करना है जिसके मूल alpha व स्क्वायर व beta स्क्वायर हों। तो यहाँ पर alpha square plus beta square मूलों का योग निकालेंगे। इसको लिखेंगे हम alpha धन beta का होल वर्ग, तो ये आएगा alpha square plus beta square plus two alpha beta. तो इसमें से दो alpha beta घटा देंगे तो हमारे पास alpha square beta square बचेगा। यहाँ पे alpha प्लस beta क्या है, alpha प्लस beta है हमारे पास सात, सात का वर्ग दो गुणा alpha beta है दस, तो ये उनचास माइनस बीस, तो ये बचा उनतीस। और मूलों का गुणनफल alpha square into beta square, इसे लिखेंगे alpha beta का होल स्क्वायर, और ये दिया है मुझे दस, तो दस का स्क्वायर हो गया मेरा सौ। वह समीकरण जिसके मूल alpha स्क्वायर व beta स्क्वायर हैं, तो समीकरण क्या होता है, एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का जोड़ गुणा एक्स प्लस मूलों का गुणनफल। ये होता है हमारा कोई द्विघात समीकरण। अगर हमें मूल दिए हों, मूल यहाँ पर alpha स्क्वायर और beta स्क्वायर दिए हुए हैं तो ये बन जाएगा। यहाँ पर हमने ये alpha square beta square की वैल्यू पहले ही निकाल ली है, जो कि उनतीस है, उनतीस एक्स, और ये है alpha square beta square, ये है हमारे पास सौ, उनतीस एक्स प्लस सौ बराबर जीरो। यही हमारा उत्तर होगा, यही हमारा समीकरण होगा। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को शेयर एवं सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।